हेलो एवरीवन, कैसे हो आप बेटा सब? जल्दी मुझे अपने हाल चाल बता दीजिए। तो आज का लेक्चर है हमारा narrations पे। तो आप सबकी डिमांड पे आया है ये नरेशन, बिकॉज मुझे नरेशन टेंसेस के बाद लेना था, बट आप सबने बार बार कमेंट में बोल दिया narrations narrations narrations. तो होप मुझे यहाँ पे पता है कि आपको थोड़ा बेसिक आइडिया टेंसेस का है। तो जो बच्चे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि narrations में मैं आपको टेंसेस पढ़ा दूंगी, तो मैंने आपको पहले ही बोला है कि narrations में मैं बस डायरेक्ट और इनडायरेक्ट के बारे में ज़्यादा फोकस करूंगी, ठीक है। डायरेक्ट स्पीच में या इनडायरेक्ट में टेंसेस मैंने आपको अभी नहीं पढ़ाया है, ठीक है। तो मैं बेसिक आइडिया देते हुए टेंसेस का आपको narrations पढ़ा दूंगी, बट टेंसेस को हम रेगुलर लेक्चर में लेंगे। I said regular. Master class में टेंसेस का कोई यूसेज नहीं है, क्योंकि मास्टर क्लास में भी अगर आपके लेक्चर 1, लेक्चर 2, लेक्चर 3 लग जाए तो मास्टर और रेगुलर में बेटा फर्क क्या रह जाएगा, ठीक है। तो मैंने आप सबको ये कमेंट सेक्शन में भी बोला था, होप आपके कोई भी डाउट्स थे वोवल्स पे वो भी मैंने आपको क्लियर कर दिए थे। हर बच्चे को अपडेटेड प्रोनाउंस के notes मैंने प्रोवाइड कर दिए थे, तो अब तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अगर फिर भी आपको अगर कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ बेटा कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। आपको पता है कि मैं एक एक बच्चे का कमेंट कर, का रिप्लाई कर रही हूँ, ठीक है। वाई? बिकॉज इन grammar अगर आपको कोई भी डाउट हुआ और आप लेक्चर को पढ़ो मेरे से तो फिर फायदा नहीं होगा। इस वजह से मुझे सारे कमेंट्स ना दिन के लेक्चर्स के बाद आपके देखने पड़ते हैं, ठीक है। तो अब हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं narrations पे। मैंने आपको पहले ही बोला है कि अब हमने क्विज का फॉर्मेट चेंज कर दिया है। इट मीन्स कि मैं पहले बस आपको नरेशन का बेसिक आइडिया देके क्विज नंबर 1 करूंगी, जो master class, previous master class पे बेस्ड था, या आने वाले में आपको हिंट मिल जाएगा, ठीक है। क्लियर है आपको? यस और नो? कोई डाउट होगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। अगली मास्टर क्लास से पहले या तो मैं इस वीडियो में आपका कमेंट सेक्शन में रिप्लाई कर दूंगी, इट मीन्स कि कमेंट पढ़ के आपको आंसर मिल जाएगा। बट बहुत सारे कमेंट होते हैं, ये नहीं कि खाली यूट्यूब आ रहा है, ऐप भी आ रही है, तो हर बच्चे का कमेंट का आंसर देना वीडियो में बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो आप कमेंट में लिखिए, उसके बाद अगर रिप्लाई ना मिले तब आप मुझे कहना, मैंने एक एक बच्चे को दिया है कमेंट, ठीक है। तो अब हम बेसिक आइडिया लेते हैं narrations का, ठीक है। नरेशन बेटा होता क्या है? नरेशन होते हैं वर्ड्स, ठीक है। नरेशन होते हैं शब्द जो बंदा बोल रहा होता है, मतलब जो पर्सन बोल रहा होता है, ठीक है। हम डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कोई चीजें बोलते हैं लाइफ में, ठीक है। तो अगर हम narrations को देखें ना, नरेशन मतलब बातें करना, ठीक है। narrations का क्या मतलब है? बातें करना, क्लियर है? अगर मैं आपसे बात कर रही हूं तो डायरेक्टली बात कर रही हूं, ठीक है। अगर मैं आपको किसी थर्ड पर्सन के बारे में बता रही हूं तो वो इनडायरेक्टली बात बता रही हूं कि भाई बेटा इसने मुझे ये कहा था, तो ये क्या है, ये इनडायरेक्ट स्पीच में आ गए। तो narrations का क्या मतलब है, अपने बस ध्यान से लेक्चर देखना है, क्योंकि ये भी कम्युनिकेशन बेस्ड ही है, जैसे हमारा वोवल था, ठीक है। बट narrations हमारी grammar का पार्ट है। Why? Because in this you will be seeing कि रिपोर्टिंग वर्ब क्या है, ठीक है, रिपोर्टिंग स्पीच क्या है, डायरेक्टली क्या बोला है, इनडायरेक्टली क्या बोला है, क्लियर है। तो ये पढ़ के हम पहले क्विज नंबर वन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो पहले जल्दी जल्दी एक बारी इस स्लाइड को हम रीड आउट कर लेते हैं। Okay, the art of reporting the word of a speaker is called a narration. तो क्या मतलब हुआ नरेशन का? ये मतलब होता है कि हम अपने वर्ड्स को कैसे एक्सप्रेस कर रहे हैं। जो स्पीकर कौन है? जो बेटा बोल रहा है। क्लियर है? कौन है स्पीकर? जो बोल रहा है। क्लियर है? There are two main ways of reporting words of a speaker. मतलब कि हम जो चीज बोल रहे हैं, for example in front of you मैं ही खड़ी हूं, ठीक है, मैं ही खड़ी हूं, ठीक है, I am only the speaker, ठीक है, आप मुझे ही माने, ठीक है। मेरे पास दो तरीके हैं आपको बात समझाने का। क्या? या तो मैं बोल दूं बेटा डायरेक्टली नरेशन ये है, ये है, ये है, या इनडायरेक्टली बताऊं, कैसे एग्जांपल्स दे दे के। तो यहाँ पे डायरेक्ट स्पीच आ जाता है और इनडायरेक्ट स्पीच आ जाता है। तो इट मीन्स कि स्पीच के हमारे टू पार्ट्स होते हैं, ठीक है। स्पीच, स्पीच के कितने पार्ट्स हो गए बच्चा? टू पार्ट्स हो गए। क्या हो गए? डायरेक्ट या इनडायरेक्ट। क्या हो गए? डायरेक्ट या इनडायरेक्ट। क्लियर है यहां तक? ओके। अब डायरेक्ट स्पीच क्या होती है, इनडायरेक्ट स्पीच क्या होती है, हम कमिंग स्लाइड्स में पढ़ेंगे, लेकिन हमारा क्विज नंबर वन यहाँ पे स्टार्ट होगा, ठीक है। तो क्विज नंबर वन स्टार्ट होगा, तो ज-, कहीं जाना नहीं है, पहले आपको इसको अटेम्प्ट कीजिए, ठीक है। Question number one, hut is, hut is long pronunciation, short pronunciation, both A and B या none of above. I am not using, ठीक है। तो hut is long pronunciation, short pronunciation, both A and B या नन ऑफ अबव। अब आपको मैंने वोवल में क्या बोला था? शब्दों को बोल के देखे बेटा, शब्दों को बोल के देखे। जल्दी मुझे आंसर दीजिए, जल्दी दीजिए, ठीक है, जल्दी बेटा दीजिए। आगे question number two, cheat is, cheat is. अब आपको हिंट मैं दे रही हूं अपने हैंड की मूवमेंट से, ठीक है। चीट इज क्या है? Long pronunciation, short pronunciation, both A and B या नन ऑफ अबव। जल्दी बताइए। मैंने आपको कहा ना कर्व करके देखे हाथों को, चीट क्या है? Long pronunciation, short pronunciation, both A and B या none of above. That is why I was saying कि मास्टर क्लास रेगुलर लीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री, फाइट, आप ही ने एग्जाम्पल दिए थे लास्ट मास्टर क्लास में, मतलब कल ग्यारह बजे सुबह आप ही के एग्जाम्पल्स लिए हैं मैंने यहाँ पे, बच्चों ने बहुत अच्छे एग्जाम्पल दिए थे ना, तो जल्दी बताइए फाइट क्या है? Long, short, both A and B या नन ऑफ अबव? जल्दी बच्चा बताओ मुझे, मैं कह रही हूँ जल्दी जल्दी बता दो अब तो। कैन वी स्टार्ट फर्दर? जल्दी बेटे बताइए। ओके, तो अब मैं इसके आंसर्स दे देती हूँ आपको, ठीक है। क्या दे रही हूँ मैं इसके आपको आंसर्स प्रोवाइड कर रही हूँ। देखिए वोवल्स में मैंने आपको क्या कहा था कि हमारे को टोन ऑफ वॉइस देखनी है, ठीक है। अब मैं बोल रही हूँ हट, क्या है हट, ट की वॉइस आ रही है, क्या आ रही है, ट की वॉइस आ रही है, तो हट हमारा क्या हुआ, शॉर्ट प्रोनाउंसिएशन हो गया। क्लियर है? ओके, चीट, ठीक है, आप सबने बोला था ना चीट, तो चीट क्या है, यहाँ पे कर्व आ रहा है, बोलते हुए हमारे को यहाँ पे कर्व आ रहा है, चीट तो क्या है, लॉन्ग प्रोनाउंसिएशन, क्या है, लॉन्ग प्रोनाउंसिएशन। क्लियर है? ओके, फाइट क्या है, फाइट, फाइट, दोबारा बोल के देखे, फाइट, लॉन्ग प्रोनाउंसिएशन है बच्चा यहाँ पे, तो ए पार्ट हो गया हमारा यहाँ पे करेक्ट। होप आपको यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। तो क्विज नंबर वन से जो बच्चे सो रहे थे ना, अब सारे जाग गए हैं, तो बेटा अब नरेशन आ रही है, प्लीज ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। अब आपको पहले बारी ना पांच मिनट के अंदर अंदर क्विज कराने का यही मोटिव रह रहा है कि आप जो सो के उठते हो ना, बस आपको एनर्जी आ जाए इस समय, ठीक है। तो narrations को बेटा मैंने आपको क्या बोला है, narrations का मतलब मैंने आपको बोला है कि हम जो शब्द यूज कर रहे हैं, बोलने का तरीका, आपको इस चैप्टर में ना पूरा का पूरा यही दिखेगा क्या कि हम बोल कैसे रहे, हमारी स्पीच कैसी है। क्लियर? ओके, अब यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए, Rama said I am very busy now. एक रामा है, रामा है, उसने क्या बोला कि भाई मैं तो बहुत ज्यादा बिजी हूं। अब मैं आपको ना बस एक चीज यहाँ पे ब्रेक करके दिखाऊंगी, ठीक है। ये क्या है, ये डायरेक्ट है, मैं बोल रही हूँ ये डायरेक्ट है। क्यों रामा को डायरेक्टली आपने बोला कि रामा ने कहा है कि वो बहुत ज्यादा बिजी है, डायरेक्टली आपने बोल दिया। बट रामा यहाँ पे क्या है, रामा यहाँ पे क्या है, सेड यहाँ पे क्या है, और ये जो चीज लिखी हुई है I am very busy now, यहाँ पे कॉमास के अंदर, ठीक है, कॉमा के बाद ये रहा ना कॉमा, ठीक है, ओके, इसको हमने I am very busy now. अब यहाँ पे ये चीज क्या है, बेटा ये जो होता है ना, इसे हम बोलते हैं रिपोर्टर। क्या बोलते हैं? इसे हम बोलते हैं रिपोर्टर। अब बेटा रिपोर्टर क्या होता है? रिपोर्टर क्या होता है, जल्दी मुझे बताइए। रिपोर्टर मतलब कि जो बोल रहा है, इट मीन स्पीकर, स्पीकर, ठीक है, ओके। रिपोर्टर क्या है? जो बता रहा है कि स्पीकर ने क्या बोला है, ओके। सेड क्या है बेटा? सेड वर्ब है, ठीक है। सेड क्या है? वर्ब है, जो हमारे रिपोर्टर को, हमारे रिपोर्टर को, रिपोर्टर क्या है? Rama said that I am very busy, मतलब डायरेक्ट है, रामा ने ही बोला होगा। किसने बोला है? रामा ने ही बोला होगा। तो ये हमारा हो गया बच्चा रिपोर्टर, मतलब कि डायरेक्ट, ठीक है। अब यहाँ पे वर्ब का यूज कर रखा है हमने बीच में, क्या कर रखा है? वर्ब का यूज कर रखा है। अब वर्ब का यूज कर रखा है, हमें ये तो पता है, ठीक है, वर्ब का हमने ये यूज कर रखा है ये तो पता है, बट ये बताइए कि ये वर्ब कौन सा है, जल्दी बताओ। अब या तो हम इसे बोल सकते हैं रिपोर्टिंग वर्ब, क्या बोलेंगे इसे? हम बोल सकते हैं रिपोर्टिंग वर्ब, ठीक है, या हम इसे बोलेंगे हेल्पिंग वर्ब, ठीक है, हेल्पिंग वर्ब। क्लियर है? ये जो रामा है वो कौन है? वो रिपोर्टर है। कौन है? वो रिपोर्टर है। और यहाँ पे वर्ब यूज कर रखा है, तो ये बेटा क्या हो गया? रिपोर्टिंग वर्ब हो गया, ठीक है। I am very busy person, busy now, ये क्या है? स्पीच है। क्या है ये? स्पीच है। लेकिन ये इसे हम क्या बोलेंगे? इसे हम बोलेंगे रिपोर्टेड स्पीच, ठीक है, रिपोर्टेड स्पीच। रिपोर्टेड स्पीच क्या होता है? अब आपका क्वेश्चन यहाँ पे ये बनेगा, ठीक है। रिपोर्टेड स्पीच मतलब कि हम यहाँ पे क्विटिंग कर रहे हैं वर्ड्स को, क्विटिंग कर रहे हैं वर्ड्स को, और साथ ही साथ अगर हम बात करेंगे ना तो यहाँ पे एग्जैक्ट वर्ड्स नहीं होंगे, ठीक है। मतलब कि मैं क्या बोल रही हूँ यहाँ पे, रिपोर्टिंग स्पीच मतलब कि जो चीज बोली जा रही है जिसे हम रिपोर्ट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? जिसे हम रिपोर्ट कर रहे हैं। तो रामा क्या हुआ? रिपोर्टर। सेड क्या है? रिपोर्टिंग वर्ब। और ये लास्ट में क्या आ गया? रिपोर्टेड स्पीच। क्लियर है? जल्दी मुझे बताइए, कोई डाउट है तो बेटा बताइए। यहाँ पे हम रिपोर्ट कर रहे हैं ना बेटा, हम ये बोल रहे हैं कि रामा जो स्पीकर ने क्या बोला है, ठीक है। रिपोर्टर क्या है? रामा, ठीक है। रिपोर्टर क्या है? रामा के बारे में हम रिपोर्ट दे रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे वर्ब यूज कर रखा है रिपोर्टिंग, ठीक है। और यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, उसने क्या बोला था, हम रिपोर्ट कर रहे हैं ना, हम रिपोर्ट कर रहे हैं क्विट करके लाइंस को, क्विटिंग, ठीक है। ये जो डबल कॉमा है ऊपर है, ठीक है। तो ये क्या है?
ये क्या है, ये यहाँ पे हमारा हो गया रिपोर्टेड स्पीच। क्लियर है, यस और नो। अब इसको मैंने आपको कहा ये डायरेक्ट है, मैंने आपको क्या कहा कि ये डायरेक्ट है। डायरेक्ट का मतलब क्या होता है, डायरेक्ट का बेटा मतलब हो गया, डायरेक्ट का मतलब हो गया हमने डायरेक्टली बोला जो रामा ने बोला है, डायरेक्टली बोल रहे हैं, हमने थर्ड पर्सन नहीं बोला है यहाँ पे, हम डायरेक्टली बोल रहे हैं। रामा ने कहा है I am very busy now. अब डायरेक्ट में क्या होता है, हम डायरेक्टली रिपोर्टेड स्पीच बोल देते हैं। इट मीन्स जो वर्ड्स उसने बोले हैं उसी को लाइन में ले लेते हैं। डायरेक्ट का क्या मतलब है, जो वर्ड्स रामा ने बोले हैं हमने डायरेक्टली ले लिए और रिपोर्ट करते हुए, मतलब कि रामा ने कहा है I am very busy now, मतलब ये पूरे के पूरे शब्द जो है ना डायरेक्टली बोले गए हैं। क्या बोले गए हैं, ये पूरे के पूरे शब्द जो हैं ये डायरेक्टली बोले गए हैं, ठीक है। अब इनडायरेक्ट को इसमें कैसे कन्वर्ट करेंगे, आप यहाँ पे देखिए, मैं क्या कह रही हूँ, इनडायरेक्ट को देखिए, रामा, ठीक है, सेड ही वॉज, अब यहाँ पे प्रोनाउन आ गया ना, तो इसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए Rama said he was very busy, ठीक है, Rama said he was very busy then, लिख लीजिए आके पूरा सेंटेंस लिख लीजिए, ठीक है, ओके। अब ये बच्चा क्या है, ये डायरेक्ट स्पीच है, क्या है ये, डायरेक्ट है, और ये क्या है, ये इनडायरेक्ट है, क्या है ये, इनडायरेक्ट है, ठीक है। अब मैं इसको आपको समझाने की ट्राई करती हूँ। देखो बेटा, देखो डायरेक्टली क्या होता है, जिसमें हमने कहा कि रिपोर्टेड स्पीच जो है ना ये इंक्लूडेड है, ठीक है। ये क्या है, ये रिपोर्टेड स्पीच। रिपोर्टेड स्पीच का क्या मतलब होता है, स्पीच का क्या मतलब होता है, मुझे कमेंट में बताइए पहले। स्पीच का मतलब क्या होता है? स्पीच का मतलब मैम हम कुछ बोल रहे हैं, ठीक है, अगर हम स्कूल के असेंबली में खड़े हैं या हमारे को ऑफिस में प्रेजेंटेशन देनी है या हमारे को कोई बाहर जाके डिबेट कंपटीशन करना है, तो हम क्या करते हैं, अपने वर्ड्स का लाते हैं, अपने वर्ड्स का स्टैंड लाते हैं। तो रिपोर्टेड स्पीच क्या है, रिपोर्टेड स्पीच क्या मतलब, हम अपने जैसे प्रेजेंटेशन कर रहे हैं, सपोज आप लेके चलिए कि अगर हम प्रेजेंटेशन कर रहे हैं, ठीक है, प्रेजेंटेशन में हम फैक्ट्स बता रहे हैं, हम क्या बता रहे हैं, फैक्ट्स बता रहे हैं कि भाई हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ये ये लाइन बोली थी, ठीक है। जैसे हमारे नरेंद्र मोदी जी होते हैं, हमारे पीएम, पीएम ने क्या बोला, फॉर अ सेक, ठीक है, मैं एग्जांपल ले रही हूँ, ये मत सोचना कि पीएम ने यही बोला है, ठीक है। पीएम ने जैसे बोला स्वच्छ भारत अभियान को आगे बढ़ा, स्वच्छ भारत अभियान, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे जब पीएम ने कुछ बोला स्वच्छ भारत अभियान को आगे बढ़ाओ, तो न्यूज में कैसे आ जाता है, जल्दी बताइए। जब आप न्यूज चैनल पढ़ते हो ना, हाँ, या आप आज तक वगैरह या एबीपी कुछ भी देखिए, ठीक है, इमेंस न्यूज चैनल्स हैं, तो वो आगे से क्या बोलते हैं, नीचे जब हेडलाइंस आती है ना, हाँ नीचे हेडलाइन आती है, Narendra Modi said, Narendra Modi said, उसके बाद लाइन को क्विटे कर लेते हैं। क्या बोलते हैं? स्वच्छ भारत अभियान को आगे बढ़ाओ। क्या बोलते हैं? स्वच्छ भारत अभियान को आगे बढ़ाओ। वही वर्ड्स यूज करते हैं जो हमारे पीएम ने बोले हैं, एग्जैक्ट सेम वर्ड्स को क्विट ही कर लेते हैं लाइन में। तो जो एग्जैक्ट वर्ड यूज कर रहे हैं उसे हम बच्चा बोलेंगे रिपोर्टेड स्पीच। क्या बोलेंगे? रिपोर्टेड स्पीच। क्लियर हो गया? यस और नो? ठीक है। और हमने कहा कि रिपोर्टर कौन है जिसने बोला है स्पीकर के बारे में, रामा सेड। तो रिपोर्टर क्या लिख रहा है? भाई पीएम ने कहा है, तो यहाँ पे रामा क्या है? ये रिपोर्टर है जिसके बारे में हमने रिपोर्ट निकाली है। ठीक है, जिसके बारे में हमने रिपोर्ट निकाली है। और इन रिपोर्ट को उस शब्दों के साथ, रिपोर्टेड स्पीच मतलब वर्ड्स के साथ कौन जोड़ रहा होता है? वर्ब जोड़ता है, ये तो हमें पता है। लेकिन इसे हम क्या बोलते हैं बेटा? इसमें हम रिपोर्टिंग वर्ब बोल देंगे या हेल्पिंग वर्ब बोल सकते हैं। ठीक है, अब डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में हमने कैसे बोलना है? इनडायरेक्ट मतलब कि कोई थर्ड पर्सन के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। मैं क्या कह रही हूँ? इनडायरेक्ट मतलब कि हम थर्ड पर्सन को कर रहे हैं। ठीक है, रामा ने कहा है he was very busy then. Rama ने कहा है he was very busy then. सबसे पहले रूल नंबर वन याद रखिएगा, मैं आपको पहले ही कह रही हूँ टेंसेस यहाँ पे आएँगे, बट मैं टेंसेस पे कम फोकस करके आपको बस डायरेक्ट और इनडायरेक्ट का ज्यादा समझाऊँगी। क्यों? क्योंकि टेंसेस मैंने रेगुलर क्लास में नहीं लिए हैं। अगर बच्चों को टेंसेस आते हैं तो वेरी गुड, क्योंकि मैंने आपको यहाँ पे सिर्फ ब्रॉड व्यू देना है आगे चैप्टर में टेंसेस का, सिंपली मैं बोल रही हूँ। ठीक है, मैं डिटेल में टेंसेस नहीं पढ़ा रही हूँ इस समय। ठीक है, रूल नंबर वन याद रखना है आपको एक चीज, जब भी आप डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करोगे सेंटेंसेस को, ठीक है, अब आगे मैंने लिखा भी है, लेकिन इस सेंटेंस में देखो यहाँ पे कॉमा खत्म हुआ और यहाँ पे जिससे हमने लाइन को क्विटे कर रखी थी वो भी खत्म हुआ। यस और नो। तो सबसे पहले ये देखिए कॉमा को आपने हटा देना है और लाइन को क्विट कर देना। इट मीन्स कि आई यहाँ पे क्या है बेटा? Pronoun. It means first person को हमने कन्वर्ट कर दिया थर्ड पर्सन में। कैसे कर दिया? आई का ही, आई का ही मतलब हम, मैंने आपको इनडायरेक्ट पे बोला कि हम थर्ड पर्सन के बारे में बात करते हैं। क्या करते हैं? थर्ड पर्सन के बारे में बात करते हैं। तो आई क्या है? आई को हमने कन्वर्ट कर दिया बच्चा ही में और आगे लगा दिया वॉज। क्या आगे लगा दिया? वॉज। ये क्या वॉज क्या हुआ?
हेल्पिंग वर्ब हो गया, ठीक है, वर्ब यहाँ पे वॉज हो गया, वेरी बिजी देन, और यहाँ पे हमने कोई वर्ड जैसे कि कंजंक्शंस को भी हम यूज कर सकते हैं। कई वर्ड्स में आप देखोगे कि जब हम कॉमा को हटाएँगे तो हम कंजंक्शन वर्ड्स को यूज करेंगे, ठीक है, किसको करेंगे? कंजंक्शन वर्ड्स को यूज करेंगे। बट कई सेंटेंसेस में आप देखोगे कि यहाँ कंजंक्शन की जगह आप डायरेक्टली ही वॉज लिख दोगे, इट मीन कि फर्स्ट पर्सन से हमने थर्ड पर्सन में कन्वर्ट कर दिया। प्रोनाउन तो अब हम रेगुलर पढ़ रहे हैं ना बेटा, पढ़ रहे हैं नहीं पढ़ रहे? आई क्या है? पर्सनल प्रोनाउन, आई को कन्वर्ट कर दिया, I is first person, he is third person. बेटा प्रोनाउन का लेक्चर साथ साथ चल रहा है ना रेगुलर बैच में, होप आप सब अटेंड कर रहे हो, उसमें मैंने पूरा डिटेल पढ़ा दिया आपको पर्सनल प्रोनाउन का, पढ़ाया है या नहीं पढ़ाया? सब पढ़ाया है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको कहा कि डायरेक्ट को अगर हम इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हैं तो सबसे पहले हम ये इस कॉमा को हटाएँगे। क्या हटाएँगे? हम सबसे पहले एक कॉमा को हटाएँगे, ठीक है। अब यहाँ पे कॉमा को हटाएँगे, मैम आप ये कह रहे हो कि डायरेक्ट से हम इनडायरेक्ट में कॉमा को हटाएँगे, तो आपने यहाँ पे तो कॉमा हटाया ही नहीं है, तो तभी तो नहीं हटाया है क्योंकि अभी बताऊँगी कि कैसे हटाना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, अब आपको पहला रूल बोला कि इस कॉमा को हटाओ, तो मतलब कि इस सेंटेंस में आप इस कॉमा को हटाओगे, यस। और आपने कहा कि कंजंक्शंस को यूज करेंगे, हाँ, तो यहाँ पे कंजंक्शन यूज करो। ही सेड दैट, क्या लिख सकते हो? दैट विजिबल है या नहीं विजिबल है? समझाने के पर्पज पे थोड़ा क्लमजी हो गया, तो आई एम जस्ट इरेजिंग, तो आपको यहाँ तक होप आपको समझ में आ गया है, ठीक है। तो अब मैं इसको इरेज कर रही हूँ बिकॉज मुझे आपको समझाना था, वो समझ में आ गया है। तो अब बच्चे आप मुझे कन्वर्ट करके दिखाइए डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में। मैं कह रही हूँ डायरेक्ट को आप इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करके दिखाओ। सेंटेंस लिखिए कमेंट सेक्शन में, जल्दी लिखिए। ओके, मैं लिख के दिखा देती हूँ, ठीक है। Okay, Rama said that he was busy, ठीक है, Rama said that he was busy, मतलब कि कॉमा हटा, हाँ हट गया। ये जो हमने लगाया अपोस्ट्रोफी, मतलब कि रिपोर्टेड स्पीच को, ठीक है, रिपोर्टेड स्पीच को हमने कन्वर्ट कर देना है। हाँ, पहले था और नाउ का हम कन्वर्ट कैसे करेंगे? देन में। नाउ को कन्वर्ट कैसे करेंगे? देन में। पास्ट में ले गए ना बेटा, ये प्रेजेंट की बात हो रही है। आप सेंटेंस में देखो ये प्रेजेंट टेंस है, हम इसको पास्ट टेंस में कन्वर्ट कर रहे हैं। क्लियर है? ठीक है। तो साथ में मैंने आपको कहा कि यहाँ पे दैट मीन्स कंजंक्शन वर्ड आप यूज कर सकते हो। क्या कर सकते हो? कंजंक्शन वर्ड आप यूज कर सकते हो। मैम दैट डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन भी तो हो सकता है, जब प्रोनाउंस का लेक्चर पढ़ रहे हो, करेक्ट हो आप, ठीक है। तो कंजंक्शंस यूज कर सकते हैं, इंटरजेक्शंस यूज कर सकते हैं, और sometimes you can use demonstrative pronoun. Clear? ठीक है, डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन भी हम यूज कर सकते हैं। Rama said that he was busy then, तो देन कंजंक्शन क्लियर है? डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करने के लिए रूल नंबर आपको वन याद रखना है, कॉमा को सबसे पहले हटा दो। अब यहाँ पे I am very busy now present को पास्ट टेंस में लेके जाओ, ठीक है। साथ ही साथ पर्सनल प्रोनाउन आई को आप थर्ड पर्सन में कन्वर्ट करके देख लो। क्लियर है? यस और नो? तो आप ही ने narrations लिया था, ठीक है, तो narrations को आप ध्यान से समझिए। क्लियर है? आगे चले, हाँ चलो। अब मैंने आपको basic rule to convert direct speech into indirect speech बताई है। ये सारी चीजें ना मैं आपको बता चुकी हूँ, मैं कह रही हूँ सारी चीजें बता चुकी हूँ। एक बारी हम रिवाइज कर लेते हैं रीड करते करते, और जो पॉइंट हमारे रह गए हैं उस पर मैं आपको डिस्कशन करा देती हूँ। क्लियर है? यस और नो? जल्दी बताइए, क्लियर है? ओके, देखो basic rule to convert a direct speech into indirect speech. Direct speech क्या होती है बच्चा? डायरेक्ट स्पीच वो होती है जिसमें हम रिपोर्टिंग वर्ब को यूज करते हैं, रिपोर्टर का नाम यूज करते हैं और रिपोर्टर की स्पीच यूज करते हैं। क्या मतलब हुआ कि रिपोर्टर डायरेक्टली स्पीकर के बारे में डायरेक्ट वर्ड्स बोल रहा है। क्या बोल रहा है? डायरेक्ट वर्ड्स बोल रहा है। क्लियर? तो पहला पॉइंट देखें, to change the reporting verb according to the reported speech. देखो रिपोर्टिंग वर्ब को रिपोर्टेड स्पीच के अकॉर्डिंग आपको कन्वर्ट करना है। कैसे? देखो, Rama said I am very busy now, ठीक है, सेड को सेड में यहाँ पे लिखा हमने, सेड को सेड में यहाँ पे लिखा, ठीक है, लेकिन कई वर्ड जो मैं आपको दिखाऊंगी तो उसमें हमारे को वर्ब को चेंज करना पड़ेगा, आगे मैं सब कुछ समझाने वाली हूँ, ठीक है। To change the reporting verb according to reported speech, मतलब कि रिपोर्टेड स्पीच का क्या मतलब हुआ, देखो मैं आपको यहाँ पे ही बताती हूँ। यहाँ पे क्या है, ये रिपोर्टेड स्पीच है, ठीक है। अब रिपोर्टेड स्पीच के अकॉर्डिंगली हमने रिपोर्टेड वर्ब को यूज करना है, ठीक है। Rama said I am very busy now, it means यहाँ पे टेंसेस का यूटिलाइजेशन होगा, प्रोनाउंस के बारे में हमारे को देखना पड़ेगा, तभी हम अपना जो रामा ने बोला है, पीएम ने बोला है, उसको वर्ब को हम कैसे, कौन सा वर्ब यूज कर सकते हैं, ये बेटा बेसिकली बोल रखा है, ठीक है। आगे देखो B part, to remove the inverted commas from the direct speech and replace them with an appropriate conjunction. अब मैंने आपको यहाँ पे दैट लिखवाया, ठीक है, कॉमा को हटाया, दैट कंजंक्शन भी हो सकता है। हम एक वर्ड को कंजंक्शन के फॉर्म में भी यूज कर सकते हैं, डेमोन्स्ट्रेटिव में भी कर सकते हैं, ये सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट वेरी करता है, ठीक है। आगे देखो, ओके, लेकिन कंजंक्शन के लिए ना मैंने आपको बेसिक वर्ड्स दिए थे, आप मुझे बता सकते हैं, मैंने आपको एक शॉर्टकट दी थी कंजंक्शंस के लिए, वो वर्ड्स आप यूज कर ही लीजिएगा अगर आपको कोई और कंजंक्शन में प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, वो वर्ड्स को यूज कर लो आप कंजंक्शन में। जल्दी बताइए, मैंने आपको कंजंक्शन के चैप्टर में बताया था, कंपाउंड में भी बताया था, डिक्लेरेटिव सेंटेंसेस में भी बताया था, एक आपको मैंने बेसिक आइडिया दिया था कंजंक्शंस का, जल्दी बताएंगे बेटा। फैन बॉयज बोला था, हाँ ये फैन बॉयज को ना हमेशा याद रखना, ठीक है। अगर आपको कोई भी कंजंक्शन जैसे कि दैट हो गया जिसमें आपको doubt आए कि प्रोनाउन है या कंजंक्शन है then है, तो आप इनमें से कोई यूज करके देखें सेंटेंस में, ठीक है। कोई भी कंजंक्शन यूज कर सकते हो आप, क्लियर है। तो आपको अगर कोई भी doubt हो तो बेटा आप यहां से पूछ के सेंटेंस को बनाइए, क्लियर है। ओके, आगे चलें, चलो okay. To remove the inverted commas from the direct speech and then with an appropriate conjunction. Inverted commas, ठीक है। इन्वर्टेड कॉमास क्या है, जैसे हमने रिपोर्टिंग स्पीच ले ली, क्लियर है, इन्वर्टेड कर दिया उसको और यहाँ पे कॉमा को भी हटा दिया, clear. Okay, to change the pronoun of the reported speech accordingly. अब change the pronoun of the reported speech क्या हो गया अकॉर्डिंगली। मैंने आपको बोला आई को हमने कन्वर्ट कर लिया किसमें, अगर हम शी में भी कर सकते हैं, ही में भी कर सकते हैं। अगर इंसान का जेंडर हमें पता है कि जैसे कि रामा हो गया तो बेटा ये तो ही हो गया, तो आई को हमने ही में कन्वर्ट कर लिया। अगर रामा की जगह रामी हो गई, रामी, तो रामी क्या है, शी हो गया, लड़की का नाम हो गया, तो शी निकालेंगे, क्लियर है। Okay, change the adverbs of the direct speech. अब एडवर्ब्स क्या होते हैं, जो हमारे वर्ब्स को डिफाइन करते हैं। एडवर्ब्स क्या होते हैं, जो हमारे वर्ब्स को डिफाइन करते हैं, ठीक है। तो उसको भी हमारे को डायरेक्ट स्पीच में चेंज करना होता है इनडायरेक्ट में लाने के लिए। क्लियर है, यस और नो? जल्दी मुझे बताइए, क्लियर है बेटा? आगे चल सकते हैं, चलो। यहाँ पे हमने प्रोनाउंस के बारे में पढ़ना है, ठीक है। बेसिक रूल मैं आपको बता रही हूँ। अब प्रोनाउन के बारे में हमने डिस्कशन करी, ठीक है। मैंने आपको प्रोनाउंस के बारे में बहुत चीजें बताई। क्या बताई मैंने आपको? प्रोनाउंस के बारे में बहुत चीजें बताई, ठीक है। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल लिख के दिखा रही हूँ, एग्जाम्पल दे रही हूँ डायरेक्ट का। क्या दे रही हूँ? एग्जाम्पल दे रही हूँ डायरेक्ट सा, ठीक है। ही सेज, ही सेज, ठीक है। लिखिए पहले साथ साथ सेंटेंसेस, मैं कह रही हूँ सेंटेंसेस को आपको लिखना है। He says I am in ninth class, ठीक है। नाइन्थ क्लास के कितने कितने बच्चे हैं जल्दी बताओ, जल्दी बताइए। नाइन्थ क्लास के कितने के हैं, टेंथ के कितने हैं, इलेवेंथ के कितने हैं, ट्वेल्थ के कितने हैं, जल्दी बता दो मुझे अब, ठीक है। ये डायरेक्ट है। He says I am in ninth class. He says, ma'am ये थर्ड पर्सन दिख रहा है बेटा, ही क्या है, प्रोनाउन है, ठीक है। रामा लिख के देख लो, यहाँ पे रामा लिख के देख लो, डायरेक्ट है, ठीक है। Rama says I am in ninth class. Noun की जगह हम प्रोनाउन यूज कर सकते हैं। हाँ, डायरेक्ट कैसे आएगा, जब आपको यहाँ पे रिपोर्टेड स्पीच मिलेगी। क्या बोल रही हूँ, रिपोर्टेड स्पीच मिलेगी, क्लियर है। अब मैं आपको कह रही हूँ बच्चा, इसको डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करके दिखाइए।
इनडायरेक्ट को कन्वर्ट करके दिखाइए। देखो, ही सेड इरेजर। अब मैं जो लिखवा रही हूँ ना, प्लीज बच्चा साथ साथ लिख लो तो ज्यादा सही होगा। He said, he said that he is in ninth class. Spelling देख लीजिए, ठीक है, और साथ साथ हैंडराइटिंग समझ में आ रही है। आज मैं बहुत आराम आराम से लिख रही हूँ ताकि आपको समझ में आए, ठीक है। He said that he is in ninth class. अब बेटा ही को तो ही रह दिया हम, हमने। अब यहाँ पे जो रिपोर्टेड वर्ब है ना, जो रिपोर्टेड वर्ब है उसको हमने चेंज कर लिया से से सेड तक, ठीक है। इट मीन्स ये प्रेजेंट टेंस में चल रहा है, ये प्रेजेंट टेंस में चल रहा है और हम यहाँ पे किसी थर्ड पर्सन के बारे में बोल रहे हैं कि उसने कहा था, प्रेजेंट को पास्ट में कन्वर्ट कर दिया। क्या कह रही हूँ, प्रेजेंट को पास्ट में कन्वर्ट कर दिया। आई क्या है, प्रोनाउन, ठीक है, आई क्या है, प्रोनाउन। आई को हमने कन्वर्ट कर दिया प्रोनाउन को थर्ड पर्सन में, ठीक है, ओके। और यहाँ पे मैंने कहा था कॉमा की जगह आपको कंजंक्शन वर्ड यूज करना है, दैट हमारा यहाँ पे कंजंक्शन के तौर पे यूज किया जा रहा है, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे देखिए ये जो रिपोर्टेड स्पीच है उसका इन्वर्टेड कॉमा भी हटा दो, सबसे पहले, सबसे पहले हटा दो। कॉमा की जगह आपने दैट लिख दिया, आई प्रोनाउन की जगह आपने थर्ड पर्सन को कन्वर्ट कर दिया, तो ये हमारा पास्ट टेंस में चला गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे फर्स्ट पर्सन को हमने चेंज कैसे किया, जल्दी बताइए। हमने फर्स्ट पर्सन को कन्वर्ट किया, मैं कह रही हूँ फर्स्ट पर्सन को हमने कन्वर्ट कर दिया। कैसे बच्चा, हमने फर्स्ट पर्सन को कन्वर्ट यहाँ पे कर दिया उसके सब्जेक्ट से, सब्जेक्टिव वर्ब से, ठीक है। उसको कैसे चेंज कर रहा, कन्वर्ट कैसे किया, सब्जेक्टिव वर्ब से। क्लियर है, यस और नो, ठीक है। वर्ब, सब्जेक्टिव वर्ब मतलब कि सब्जेक्ट के आगे लगा दिया, क्लियर है। अब यहाँ पे एग्जाम्पल नंबर टू देखिए, मैं कह रही हूँ एग्जाम्पल नंबर टू देखिए। He says to me, example लिख लीजिए, ठीक है। मैं आपको कह रही हूँ अगर मैं लिखवा रही हूँ कुछ तो प्लीज लिख लीजिए, आगे मैं फिर फास्ट स्पीड में आपको सब कुछ पढ़ा दूँगी, फिर मत कहिएगा। Example number two, he says to me, लिखिए, ठीक है, you have done your work. He says to me you have done your work. अब मैं ये कह रही हूँ ये डायरेक्ट है, इसको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट कीजिए, ठीक है। मैं कह रही हूँ ये डायरेक्ट है, इसे इनडायरेक्ट में कन्वर्ट कीजिए।
He said to me, आगे जल्दी बताइए, आगे क्या बोलोगे? इसको लिख, he said to me I have done my homework. ये गलत हुआ सेंटेंस या सही हुआ? पहले तो मुझे ये बताओ, ये गलत है या करेक्ट है? देखिए, he said to me I have done my homework, he says to me you have done your homework. ये आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन। अगर आप इस सेंटेंस को बच्चा लिख दोगे तो ये बेटा गलत होगा, मैं कह रही हूँ गलत होगा। कई बच्चों ने ये कमेंट सेक्शन में लिखा है, सेम मैंने वही लिखा है देख के, ठीक है। ही सेज टू मी, अब मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ, मैं कमेंट में देखा है सेम लिखा हुआ, तो मैं आपको बता रही हूँ। He says to me that, पहले तो आपको मैंने ये बोला था इसको कॉमा को चेंज करिए दैट से, बोला था या नहीं बोला था, ठीक है। I have done my homework, तो यहाँ पे क्या होगा, ये करेक्ट आंसर होगा। देखो आपने यहाँ पे मी के बाद कुछ भी नहीं लिखा, ठीक है। पहली बात सेज को सेज में ही रहने दो, क्यों चेंज कर रहे हो? और मैंने सबसे पहले ये बोला कि दैट लिखो, यहाँ पे क्या लिखो, दैट लिखो, कॉमा को कन्वर्ट कीजिए, I have done my homework, यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो। यू क्या है बेटा, सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन को मैंने फर्स्ट पर्सन में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है, और यहाँ पे हमने होमवर्क लिख लिया। क्लियर है आपको? आगे चल सकते हैं, चलिए। तो यहाँ पे rules of changes in pronoun मैं आपको बता रही हूँ, मैंने ये सारी चीजें प्रोनाउन में पढ़ाई हैं तो मैं इसको फास्टली बोलूंगी और आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। जो बच्चों ने कमेंट दिए हैं, एक दो बच्चे का तो मैं पढ़ पाई हूँ बिकॉज यहाँ पे पढ़ना जरूरी था आपका कमेंट, बट आगे देखिए अब, ठीक है। नॉमिनेटिव, पॉजेसिव, ऑब्जेक्टिव और रिफ्लेक्सिव, मैंने आपको प्रोनाउंस पढ़ा रखे हैं, ठीक है। रेगुलर लेक्चर हमने यहाँ तक सात लेक्चर करे हैं प्रोनाउन के, ये सारी चीजें मैं पढ़ा चुकी हूँ आपको सेवन लेक्चर्स में, बस मैं आपको मास्टर में रिवाइज करा रही हूँ, स्पीड तेज होगी, ठीक है। नॉमिनेटिव मतलब सब्जेक्टिव, ठीक है, मैं आपको हिंट दे दूं यहाँ पे, ठीक है। पॉजेसिव मतलब माई, ऑब्जेक्टिव मतलब मी, रिफ्लेक्सिव मतलब माई सेल्फ, मतलब कि एस ई एल एफ को फॉर्म कर लिया। ऐसे ही हमने we, our, us, our self, ठीक है, you, yours, you, yourself, clear है, ओके। अब ही क्या है, नॉमिनेटिव सब्जेक्टिव थर्ड पर्सन, क्या है थर्ड पर्सन, उसको हम पॉजेसिव में कन्वर्ट करेंगे हिज, ठीक है, ऑब्जेक्टिव में करेंगे हिम और रिफ्लेक्सिव में करेंगे हिमसेल्फ, ठीक है। शी को कैसे कन्वर्ट करेंगे, शी, Subjective third person, her possessive में कन्वर्ट कर दिया, हर ऑब्जेक्टिव में कन्वर्ट कर दिया, हर सेल्फ एस ई एल एफ लगा दिया, रिफ्लेक्सिव में आ गया, ठीक है। उसके बाद दे क्या है, nominative third person in a plural form, ठीक है। पोजेसिव को यहाँ पे क्या करेंगे हम, पोजेसिव को हम यहाँ पे बेटा क्या करेंगे, why it is, what is happening here, discard, ठीक है। यहाँ पे हम क्या करेंगे बेटा, जल्दी जल्दी मुझे बताइए। यहाँ पे हम बात करेंगे दे को हमने कन्वर्ट कैसे किया, व्हाट इज देयर यार, वेट अ सेकेंड, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने आपको क्या बोला, देखिए दे को हमने कन्वर्ट कैसे किया, देयर, देम और देमसेल्फ, ठीक है। दे क्या है, सब्जेक्टिव है, देयर पोजेसिव आ गया, देम ऑब्जेक्टिव आ गया और देमसेल्फ क्या आ गया हमारा रिफ्लेक्सिव। क्लियर हो गया, यस और नो। अब यहाँ पे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट के बारे में मैंने आपको थोड़े से एग्जांपल्स दिए हैं, इसे जल्दी जल्दी रिवाइज करते हैं। डायरेक्ट में देखो, she says I am in tenth class, same example दिया था मैंने आपको यहाँ पे, हाँ दिया था, क्या दिया था, सेम एग्जाम्पल बेटा दिया था या नहीं दिया था, हाँ दे दिया था। तो अब यहाँ पे देखो डायरेक्ट क्या है, she says I am in tenth class, indirect में कैसे लिखोगे, यहाँ से यहाँ तक लिखे रहने दो, हमारे को इसको चेंज नहीं करना, ठीक है। ये कौन सा एग्जाम्पल हुआ जल्दी बताइए। यहाँ पे हमने बात करी है प्रेजेंट टेंस से पास्ट टेंस के बारे में। शी सेज, अब यहाँ पे कॉमा की जगह दैट लगा दिया, इन्वर्टेड कॉमा को हटा दो, that she is in tenth class, same की सेम लाइन लिख दी। शी मतलब कि प्रोनाउन का हमने शी में कन्वर्ट कर दिया, I am को इज इन में कर दिया। क्लियर है? टाइम बहुत कम है बेटा, प्लीज ध्यान से पढ़ लीजिए, ठीक है। आप ही ने डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कही है, मुझे पता है इसमें टेंसेस का बहुत यूज है, बट मैं आपको टेंसेस को बेस लेके नहीं पढ़ा पा रही हूँ। वाई? बिकॉज मैंने टेंसेस आपको पढ़ाए नहीं है, तो आपको बस बेसिक आइडिया लीजिए डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कैसे कन्वर्ट करना है, ठीक है। डायरेक्ट को देखो, आई से I am an honest man, मैं इसको ब्रॉड व्यू टेंसेस का आगे दे रही हूँ फाइव मिनट्स में, लेकिन आप पहले यहाँ पे पढ़िए, यहाँ पे टेंसेस को मत लाइए, टेंसेस को मैं अगली स्लाइड में पढ़ा रही हूँ, ठीक है। आई से I am an honest man, अब यहाँ पे आई से लिख दिया, कन्वर्ट कर दो कॉमा को दैट में, इन्वर्टेड कॉमा हटा दिया, आई को हमने आई में ही लिख दिया, एम को एम में ही लिख दिया। तो इट मीन्स कि ये जरूरी नहीं होता कि फर्स्ट पर्सन को आप हमेशा कन्वर्ट करोगे थर्ड पर्सन में। यहाँ पे एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर। क्या है एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर कि हमारे को ये लाइन प्रॉपर की प्रॉपर लिखनी है, ठीक है। अब यहाँ पे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट को देखो, डायरेक्ट में बोला she says to me you have done your homework, उसने मुझे कहा कि तुमने काम किया। अब यहाँ पे शी सेज को रिपोर्टेड वर्ब को हमने टेल में कन्वर्ट कर दिया मी। अब कॉमा को तो सबसे पहले हटा के दैट में लिख दो, इन्वर्टेड कॉमा को सबसे पहले हटा दो, ठीक है। यू को हमने कन्वर्ट कर दिया थर्ड पर्सन में, ठीक है, और आगे लिख दिया I have done my homework, ठीक है। यू को योर को मैंने माई में कन्वर्ट कर दिया, प्रोनाउन है योर भी, सेकंड पर्सन, माई क्या है सेकंड पर्सन, और यहाँ पे मैंने बेटा क्या बोला आपको कि हमने यहाँ पे चेंज किया, ठीक है। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में देखिए, she says to her you have done your work. अब देखो यहाँ पे योर क्या है बेटा, योर क्या है, योर भी हमारा नाउन है, ठीक है। अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं योर क्या है बेटा, पोजेसिव नाउन है, और माई यहाँ पे क्या है बेटा, पोजेसिव है, मतलब कि फर्स्ट पर्सन को, यू क्या है सेकंड पर्सन को, हमने कन्वर्ट कर दिया पोजेसिवनेस में ही। क्लियर हो गया अब तो, ठीक है। आगे देखो, she says to her you have done your homework, तो she tell, says को हमने वर्ब को चेंज कर दिया, हर को यहाँ लिखने रहने दिया, कॉमा को तो हटाओ सबसे पहले, सबसे पहले कॉमा को हटा के द लिखो, दैट लिखो, ये हमारा बेसिक रूल है। और इन्वर्टेड कॉमा की जगह आप इसको पास्ट टेंस में लिख दो, she has done her work, मतलब कि हम बता रहे हैं, पास्ट में बता रहे हैं कि उसने मुझे ये बोला था, ठीक है। ओके, आगे चलिए, डायरेक्ट क्या है और इनडायरेक्ट क्या है। She says he does not work, she says he does not work. हमने बोला ये डायरेक्टली हमने लाइन ले ली, ही क्या है हमारा रिपोर्टर, ये क्या है रिपोर्टेड वर्ब और ये क्या है रिपोर्टेड स्पीच, ठीक है। अब इनडायरेक्ट को कैसे कन्वर्ट कीजिए, she says, comma को बेटा बोला दैट से कर लो, ही को हमने ही में लिख दिया और डज नॉट वर्क, मतलब कि कई बारी जब हम थर्ड पर्सन के बारे में बात करते हैं तो थर्ड पर्सन के बारे में हम चेंज नहीं करते हैं कुछ भी। ये अगर थर्ड पर्सन है ना उसे हम चेंज नहीं करेंगे, बस ये याद रखिए आप, ठीक है। Everybody says they have spoken the truth, everybody लिख लिया, सेज भी लिख लिया, रिपोर्टेड वर्ब को भी चेंज नहीं किया, कॉमा लिखा है, कॉमा की जगह हमने दैट में कन्वर्ट कर लिया, इन्वर्टेड कॉमा को हटा दो, ठीक है। दे को हमने दे को ही यूज किया, दे क्या है बेटा, प्रोनाउन है, third person in a plural form, तो that have spoken the truth यहाँ पे हमने लिख लिया। क्लियर है, आगे चले, ओके। अब यहाँ पे rules for changing direct speech into indirect है, बहुत ही सिंपल है। अब यहाँ पे मैंने टेंसेस को यूज किया है, ठीक है। टेंसेस मैंने आपको रेगुलर में भी नहीं पढ़ाए हैं ना मास्टर में पढ़ाए हैं, लेकिन मैं आपको ब्रॉड व्यू दे दूंगी सिंपल प्रेजेंट टेंस से सिंपल पास्ट टेंस में जाना, ठीक है। सिंपल प्रेजेंट मतलब कि सिंपल वर्ब की पोजीशन और सिंपल पास्ट की पोजीशन, ठीक है। डिटेल मैं टेंसेस में ही पढ़ाऊंगी, आपकी डिमांड में मैंने narrations लिया है, ठीक है। A simple present become a simple past, a simple present हमेशा सिंपल पास्ट बनता है। मैं आपको कह रही हूँ डायरेक्टली, मतलब कि हम प्रेजेंट टेंस की बात कर रहे थे और नरेंद्र मोदी ने जो जो बोला हमने उसकी लाइन को क्विट कर लिया, लेकिन अब यहाँ पे इनडायरेक्ट में क्या होगा कि नरेंद्र मोदी ने बोला था, ठीक है। अब डायरेक्ट को देखो, he said I am unwell, उसने कहा कि मैं अनवेल हूं, तो यहाँ पे he said लिख लिया, यहाँ पे ब्रैकेट मैंने बेटा आपको दिखाने के लिए लगा रखा है कि यहाँ पे कॉमा को हमने दैट में कन्वर्ट कर लिया, इन्वर्टेड कॉमा को हमने हटा दिया, आई को हमने प्रोनाउन को हमने कन्वर्ट कर लिया थर्ड पर्सन में, एम को कन्वर्ट कर लिया वॉज में, ठीक है, और अनवेल को लिख लिया अनवेल में।
क्लियर है? आपको प्रैक्टिस चाहिए होगी इसकी, बिकॉज यहाँ पे मैं स्पीड इसलिए बढ़ा रही हूँ क्योंकि टेंसेस के बारे में हमने प्रॉपर डिस्कशन नहीं कर रखी है, लेकिन मैंने आपको ब्रॉड व्यू देना है तो मैं ब्रॉड व्यू देके चल रही हूँ। ठीक है, आपकी डिमांड पे मैंने narrations लिया है। अगर टेंसेस नहीं भी आता है तो narrations जो बच्चे पढ़ रहे हैं मुझसे, बेटा बस ये पढ़िए कि डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में हमने कैसे कन्वर्ट करना है। आपको एग्जाम में ये नहीं पूछा जाता है, आपको डायरेक्टली लिखा जाएगा डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में कन्वर्ट कीजिए। सेंटेंसेस कौन से प्रेजेंट टेंस में चल रहा है, पास्ट में चल रहा है, वो हम टेंसेस में पूरा कवर करेंगे। ठीक है, आगे देखो बी पार्ट। अब present continuous become a past continuous. Present continuous tense क्या होता है, जिसमें हम आईएनजी का यूज करते हैं। ठीक है, पास्ट कंटिन्यूअस में हम उसे कन्वर्ट करते हैं। पास्ट कंटिन्यूअस क्या होता है, जिसमें हम रिपोर्टेड वर्ब को पास्ट टेंस में लेके चलते हैं और पास्ट कंटिन्यूअस ही लेके आते हैं। ठीक है, अब डायरेक्ट देखो, डायरेक्ट क्या है, he said my master is writing letters, my master is writing letter. ING का यूज किया मतलब कि present continuous tense, present continuous tense. ठीक है, अब यहाँ पे इनडायरेक्ट को देखो बेटा कैसे करेंगे। ही सेड, अब कॉमा को डायरेक्टली दैट में कन्वर्ट कीजिए, इसलिए ब्रैकेट में लिखा है, आपको ब्रैकेट में एग्जाम में नहीं लिखना। आप क्या लिखोगे, ही सेड that. ठीक है, मैंने आपको यहाँ पे ब्रैकेट में आपको जस्ट फोकस कराने के लिए बोला है। His master, his master, my को कन्वर्ट कर दिया हिज में, माई को कन्वर्ट कर दिया हिज में। ठीक है, मास्टर इज, अब इसको कन्वर्ट कर दिया वॉज में, पास्ट कंटिन्यूस लेके जा रहे हैं। ठीक है, अब राइटिंग क्या है, राइटिंग तो राइटिंग हो गया। क्लियर है, जल्दी बताइए क्लियर है? तो मैं आपको कह रही हूँ प्रेजेंट कंटिन्यूस को पास्ट कंटिन्यूस में लेके जाना है। कंटिन्यूस क्या है, जिसमें आईएनजी का यूज किया गया है। ठीक है, आगे देखो, अब present perfect become a past perfect. अब जो प्रेजेंट परफेक्ट है, प्रेजेंट परफेक्ट है वो पास्ट परफेक्ट बन जाता है। ठीक है, प्रेजेंट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट बन जाता है। देखो एग्जाम्पल देखो, डायरेक्ट है और इनडायरेक्ट है। He said I have pass the examination, he said I have pass the examination. ये क्या है बच्चा, रिपोर्टेड स्पीच हो गई। हाँ जी, रिपोर्टेड स्पीच में मैं आपको कह रही हूँ प्रेजेंट परफेक्ट, प्रेजेंट में उसने पास्ट के बारे में बात की है, प्रेजेंट में उसने पास्ट के बारे में बात की है। ठीक है, he said I have pass the examination. मैंने आपको कहा बेटा I have pass the examination, present में बोल रही हूं मैं आपसे। हाँ मैं प्रेजेंट में बोल रही हूँ, प्रेजेंट परफेक्ट है। क्यों? क्योंकि मेरे को यहाँ पे आपको पहले की बात बता रही हूँ, स्क्रीन इज स्विचिंग ऑफ। ठीक है, प्रेजेंट में मैं आपको पास्ट के बारे में बात कर रही हूँ। ठीक है, आगे देखो, ही सेड, क्या है ही सेड, द कॉमा को दैट में कन्वर्ट कर लिया, इन्वर्टेड कॉमा हटा दो, बेसिक रूल, ठीक है। उसके बाद आई को कन्वर्ट कर लो ही में, प्रोनाउन को चेंज करोगे, हाँ, हैव को कन्वर्ट करोगे हैड में, ठीक है। पास द एग्जामिनेशन करेक्ट वही आएगा। तो प्रेजेंट परफेक्ट में पास्ट कन्वर्ट में हम कैसे करेंगे आपने देख लिया। मैंने आपको पहले ही कहा था कि भाई मैं टेंसेस आराम से पढ़ाऊंगी, आपको narrations पढ़ना था तो narrations में मैं आपको टेंसेस का ब्रॉड व्यू ही दे पाऊंगी, मास्टर में आपको ब्रॉड व्यू ही तो दे पाऊंगी टेंसेस का। टेंसेस में कम से कम टेन लेक्चर्स लगेंगे, बताओ, ठीक है। अब नोट देखो, नोट देखिए, the shall of the future tense is change into should. देखो शल का होता है, शल, आई शल, ठीक है, उसको जो फ्यूचर टेंस को जो होता है उसे हम चेंज करेंगे शुड में, clear, okay. The shall of the future tense is change into should. अब अगर हम डायरेक्ट में शल फ्यूचर टेंस को यूज कर रहे हैं तो उसे हम शुड में चेंज करेंगे, ठीक है। The will of the future tense, अब जो विल है फ्यूचर टेंस का, विल को हम कन्वर्ट कर, करेंगे वुड में या शुड में, ठीक है। विल को कन्वर्ट करेंगे वुड में या शुड में। मैं बेसिक ब्रॉड व्यू दे रही हूं बेटा, बस रिवाइज कीजिए आप यहाँ पे, ठीक है। As a rule the simple past into direct become the past perfect in the indirect. अब सिंपल पास्ट अगर हम देखेंगे, सिंपल पास्ट टेंस को देखेंगे, वो चेंज हो जाएगा किसमें, पास्ट परफेक्ट टेंस में, इनडायरेक्ट में, ठीक है। इट मीन्स बेटा देखो, अगर हमने सिंपल टेंस लिखा है तो सिंपल टेंस का कंप्लीट हो जाएगा, डायरेक्ट में लिखा होगा, ठीक है, सिंपल। और इनडायरेक्ट में अगर हम लिखेंगे तो वो सिंपल टेंस सिंपल परफेक्ट में हो जाएगा। यही बेटा बेसिक मीनिंग है, ठीक है, ओके। अब देखो डायरेक्ट एग्जाम्पल देखो, डायरेक्ट यही चीज का एग्जाम्पल देखो। He said the horse died in the night, he said the horse died in the night. अब ही सेड को तो he said ही लिखोगे, हाँ जी लिख लिया। कॉमा को हमने कन्वर्ट कर लिया दैट में, इन्वर्टेड कॉमा को हटा दो। The horse died in the last night, the horse died in the last night. अब द को द लिख लिया, horse died in the last night की जगह लिखा the horse had died in the last night. Had का फॉर्म हमने यहाँ पे यूज कर लिया। तो यहाँ पे क्या है कि जो सिंपल पास्ट है डायरेक्ट में वो पास्ट परफेक्ट बन जाएगा, सिंपल टेंस को पास्ट परफेक्ट में बन जाएगा। मैंने आपको पहले ही कहा है कि टेंसेस का मैं यहाँ ब्रॉड व्यू देती हुई चल रही हूँ, मैंने टेंसेस आपको डिटेल में नहीं पढ़ाया है। मास्टर क्लास आपकी डिमांड पे को ये लेके चलते हैं narrations का टॉपिक, ठीक है। आगे हम टेंसेस पढ़ेंगे ना तो आपको नरेशन और भी क्लियर हो जाएगा, लेकिन जिन बच्चों ने narrations की डिमांड करी है उनको मैंने ब्रॉड व्यू दिया है मेरी तरफ से, ठीक है। इससे ज्यादा मैं आपको नहीं पढ़ा पाऊंगी बिकॉज मैंने आपको रेगुलर में टेंसेस नहीं पढ़ाए हैं, ठीक है। If reporting speech has a universal truth और habitual fact then there is no change in the tense. मतलब कि आप देखिए, अगर रिपोर्टिंग स्पीच में आप किसी चीज के बारे में बात कर रहे हैं जो यूनिवर्सल ट्रुथ है, मतलब कि यूनिवर्सल ट्रुथ का क्या इन द सेंस कि जो आपने बोला है वो सच्चाई है, उस सच्चाई को हम चेंज नहीं कर सकते, या हैबिचुअल फैक्ट है, किसी की हैबिट है, अब हैबिट क्या है कि भाई क्लास के बीच में खाना, ठीक है, वो उसकी हैबिट है, ये ट्रुथ है, वो खाता है, तो हम ये तो ना कह सकते हैं कि वो खाता नहीं है, ठीक है। So there is no change in the tenses. उस चेंज में हम देखेंगे कि यहाँ पे कोई चेंज नहीं होगा टेंसेस में, चेंज नहीं होगा टेंसेस में। एक बार एग्जांपल देख लेते हैं, थोड़ा सा समझ में आ जाएगा, ठीक है। डायरेक्ट देखो, our teacher said the earth is round. भाई सब टीचर्स बोलते हैं, हम स्कूल में गए थे, ठीक है, आप अगर स्कूल में पढ़ते हो आपकी टीचर भी तो बोलती है कि सन, वो जो अर्थ है वो राउंड शेप की है, यूनिवर्सल ट्रुथ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आर टीचर सेड, ये तो बेटा सेम आएगा, कॉमा को आपको बेटा बेसिकली दैट में कन्वर्ट करना है, ये आप मान के चलिए, मान के चलो इसको। यहाँ पे दैट की जगह कुछ और आ सकता है, बट जितने भी सेंटेंसेस होंगे 90% आपको दैट ही लगेगा, कॉमा को आपको दैट में ही कन्वर्ट करना है, सिंपल, बस ये याद रखिए, ठीक है। यहाँ तक तो आपका सेंटेंस सही हो जाएगा। इन्वर्टेड कॉमा को हमने हटाना है, ठीक है, इन्वर्टेड कॉमा को हमने हटाना है। The earth is round, same का सेम लिख दिया। इट मीन्स कि कभी कोई सच्चाई हो जिसे हम चेंज नहीं कर सकते, तो बेटा उसमें हम सिर्फ यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमास को हटाएँगे और द अर्थ इज राउंड वैसे के वैसा लिख देंगे, क्योंकि ये बेटा यूनिवर्सल ट्रुथ है। क्या है ये? यूनिवर्सल ट्रुथ है। क्लियर है? अब डायरेक्ट को देखो, Rajiv said to me he plays with right hand. Rajiv ने बेटा मुझे कहा था कि वो राइट हैंड से खेलता है, ये तो यूनिवर्सल ट्रुथ है, मतलब कि हैबिचुअल फैक्ट है कि भाई उसकी आदत ही रा-, राइट हैंड से है, तो हम कैसे बोलेंगे कि वो लेफ्ट हैंडेड है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो राजीव टोल्ड मी, अब सेड को हमने कन्वर्ट कर दिया टोल्ड में, ठीक है, सेड को हमने कन्वर्ट कर दिया टोल्ड में, ठीक है, क्यों? क्योंकि हम प्रेजेंट को पास्ट में लेके चले गए, ठीक है। टोल्ड मी, अब कॉमा को तो बेटा हम दैट में ही लेके जाएँगे, कॉमा को दैट में ही लेके जाएँगे। अब ये अगर हैबिचुअल है तो सेम की सेम लाइन चिपका दो, सेम की सेम लाइन यहाँ पे चिपका दो। क्लियर है? आगे चलें, चलो। तो यहाँ पे some of the small changes जो हमारे को डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। अगर हम डायरेक्ट में हर का यूज कर रहे हैं तो देयर का यूज कर लेंगे पास्ट में ले जाने के लिए, नाउ यूज कर रहे हैं तो देन में ले जाएँगे, दिस यूज कर रहे हैं तो हम इनडायरेक्ट में दैट में लेके जाएँगे, किसी और थर्ड पर्सन के बारे में बात करें, दीज को करेंगे तो दोज में चेंज करेंगे, टू, टुडे को दैट डे के बारे में बात कर लेंगे, ये येस्टरडे, ठीक है। अब देखो टुनाइट को हम दैट नाइट में कर लेंगे, अगर येस्टरडे लिखा है, मैं कह रही हूँ अगर येस्टरडे लिखा है, येस्टरडे मतलब प्रीवियस डे, अगर हम कोई कहेंगे yesterday I have gone to party, ठीक है, अब यहाँ पे प्रीवियस में चेंज कर लेंगे, लास्ट नाइट को द प्रीवियस नाइट में चेंज कर लेंगे। अब आपका होमवर्क मैं बता रही हूँ क्या है, इन वर्ड्स को आप मेरे को बताइए कि कम से कम टू सेंटेंसेस लिख के आइए इनमें से चूज करके, ठीक है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में।
नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपका कवर अप करूंगी। कमेंट सेक्शन में या डाउट तो मुझे पता है भरपूर होंगे इस बार, बट कोई बात नहीं, मैं कमेंट सेक्शन में आपको रिप्लाई कर दूंगी, ठीक है। तो यहाँ पे होमवर्क है क्या कि आपको डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में चेंज करना है। होप आपको ये लेक्चर तो थोड़ा समझ में आ गया। तो अब हमारा आएगा क्विज नंबर 2, ठीक है। तो क्विज नंबर 2 मैंने बहुत बेसिक क्वेश्चन लिए हैं। There are dash parts of speech. हमने अभी स्पीच के बारे में पढ़ा है। स्पीच कितने टाइप्स के होती हैं बच्चा, ये बताइए जल्दी जल्दी मुझे बताइए कितने टाइप की होती, जल्दी बताइए, आगे चल सकते हैं, जल्दी बताओ बेटा। अभी पढ़ा है, बस बेसिक क्वेश्चन पढ़े हैं मैंने, जल्दी बताइए। Okay, question number 2, direct speech is actual word said by the reporter. Direct speech, actual words said by the reporter. Narendra Modi का एग्जाम्पल दिया था मैंने यहाँ पे आपको, नरेंद्र मोदी का दिया था। Yes, no, both A and B या नन ऑफ अबव, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, जल्दी। ओके, तो मैं आपको इसके आंसर्स बता देती हूँ, ठीक है। There are 2 parts of speech होता है, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट। तो यहाँ पे बी पार्ट हो गया हमारा करेक्ट, ठीक है। Direct speech is actual words. मैंने आपको बोला था कि डायरेक्ट स्पीच में हम कैसे बात करते हैं कि भाई नरेंद्र मोदी ने ये ये बातें बोली थी, एक्चुअल वर्ड जो बोली थी हम उसे इन्वर्टेड कॉमास में ले आते थे। तो यस, ए पार्ट हो गया हमारा करेक्ट। अब बेटा यहाँ की मास्टर क्लास तो खत्म हो गई narrations की, ठीक है। narrations की आपकी मास्टर क्लास बिल्कुल खत्म हो गई है, बट यहाँ पे मुझे क्या बताना है आपको कि देखिए narrations में ना टेंसेस का बहुत यूटिलाइजेशन होता है, ठीक है। narrations में टेंसेस बहुत होते हैं। आई ट्राइड कि मैं आपको टेंसेस को बिना पढ़ाए एक ब्रॉड व्यू टेंसेस का दे पाऊं, ठीक है। बट अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिएगा, ठीक है। और नेक्स्ट मास्टर क्लास में आपको कौन सा टॉपिक पढ़ना है प्लीज आप मुझे उसका भी बता दीजिएगा, ठीक है। Thank you so much. Doubtnut पे बने रहें। बाय बाय, टेक केयर।